समान्य विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न। पराश्रव्य तरंगों को उत्पन्न करता है चमगादड़। अवरक्त तरंगों की खोज की थी विलियम हर्शल ने। जल में पड़ी परखनली का चमकना हीरा का चमकना उदाहरण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। प्रकाश का मूल कण होता है फोटॉन। रेडियो तरंग की खोज की थी हेनरिक हर्ट्ज ने। विद्युत मशीनों के ब्रश बने होते हैं कार्बन के। किसी अर्धचालक को गर्म करने पर उसकी चालकता, देखिए अर्धचालक को गर्म करने पर चालकता बढ़ेगी और उसका प्रतिरोध घटेगा। पर अगर यहीं पे क्वेश्चन में चालक दिया होता कि किसी चालक को गर्म करने पर, तो अगर कोई चालक को गर्म करने पर चालकता घटता है, प्रतिरोध बढ़ता है, जबकि अर्धचालक को गर्म करने पर चालकता बढ़ता है और प्रतिरोध घटता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, इसलिए आप इसे याद रखिएगा। और आगे बढ़ने के पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर को कहा जाता है आवेग। गतिशील वस्तु के विस्थापन की दर को कहते हैं वेग। वस्तु की मात्रा बदलने पर भी अपरिवर्तित रहता है घनत्व। देखिए वस्तु, कोई वस्तु कम हो या ज़्यादा हो, उससे उसके आयतन पर प्रभाव पड़ सकता है, लेकिन उससे घनत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जैसे एक लोहा 100 ग्राम का लोहा हो और एक किलो का लोहा हो, तो उसका एक किलो का लोहा भले ज़्यादा स्थान घेरेगा, 100 ग्राम का लोहा कम स्थान घेरेगा, लेकिन उसका अंदर का जो मटेरियल है, उसका जो घनत्व है, वो दोनों लोहा का एक ही रहेगा। क्योंकि दोनों लोहा है तो दोनों का एक ही रहेगा उसके अंदर का घनत्व। तो मात्रा बदलने से घनत्व पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आयतन पे प्रभाव पड़ेगा लेकिन उसके घनत्व पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सूर्य, चंद्रमा तथा अन्य ग्रहों का ताप मापा जाता है पायरोमीटर से। तो पायरोमीटर क्या एक यंत्र है जिसे हम दूर के वस्तुओं का तापमान माप लेते हैं, है ना। जो हमसे बहुत दूर वस्तु है, जैसे हम थर्मामीटर में क्या करते हैं, थर्मामीटर में लोग वस्तु, पास की वस्तु को उसमें सटा कर हम लोग उसका तापमान नापते हैं, ठीक है। लेकिन पायरोमीटर ऐसा यंत्र है जो दूर के वस्तु को ताप मापने में काम आता है। अधिक ऊंचाई पर जाने पर वायुदाब कम हो जाता है। तो जैसे जैसे हम पहाड़ों पर ऊपर चढ़ते हैं तो वहाँ पर चूँकि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो वहाँ पर वायु कम होता है, ठीक है। तो इसलिए चूँकि वायु कम होता है तो वहाँ पर वायु दाब भी कम होता है। तो अधिक ऊंचाई पर जाने पर वायु दाब कम होने लगता है।
और इसी का कारण है कि वायु दाब कम होने के कारण बहुत से लोगों के नाक से ब्लड आ जाता है, या यही कारण है कि एरोप्लेन पे भी चूँकि वायु दाब कम होता है तो पेन से स्याही बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो ये सब वायु दाब कम होने के कारण है। तापमान में वृद्धि के साथ कार्बन का प्रतिरोध घटता है। देखिए यहाँ पे जैसे मैंने पहले बताया, कार्बन क्या है, एक कार्बन एक चालक पदार्थ नहीं है, कार्बन एक अर्धचालक पदार्थ है। क्योंकि बहुत से कार्बन के अपरूप होते हैं जो विद्युत का, विद्युत को प्रवाहित नहीं करते, जब जबकि कार्बन का एक अपरूप है ग्रेफाइट, वो विद्युत का प्रवाहित करते हैं, ठीक है, उससे कोई विद्युत पार हो सकता है। लेकिन एक्चुअली में कार्बन क्या है, एक अर्धचालक रूप में काम करता है, ठीक है। तो अर्धचालक का तापमान में वृद्धि होने पर क्या होता है, उसका प्रतिरोध कम, कमता है और चालकता बढ़ता है। पानी का वाष्प के रूप में रूपांतरण कैसा परिवर्तन है? तो पानी का वाष्प के रूप में रूपांतरण एक भौतिक परिवर्तन है। परिवर्तन दो तरह के होते हैं, भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन में क्या होता है कि वो ऐसे परिवर्तन जिससे हम लोग कुछ समान भौतिक प्रक्रियाओं द्वारा फिर से उसी अवस्था में ला सकते हैं, उसे लोग भौतिक परिवर्तन कहते हैं। जैसे पानी का भाप बन गया, भाप को हम लोग फिर से ठंडा करके उसको फिर से पानी के बूंदों में परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन ऐसा परिवर्तन जिसको किसी भौतिक प्रक्रिया द्वारा हम लोग वापस उस अवस्था में नहीं ला सकते हैं, उसे लोग बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल Study With Naukriwala को Subscribe करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।